करोना सग्रम्ण के चलते हमीरपु जिला भर में निगरानी बढ़ाई गई है और घरों में चिपकर बैठे ट्रेवल हिस्ट्री वालों को उजागर करने के लिए घर घर जाकर 537 टीम में जुट चुकी हैं इसी के चलते जिला हमीरपु में एक्टिव केस फाइंडिंग अभियान के तहट 9 अप्रैल तक 537 टीमों के 1175 सदस्य करोना भीमारी के लक्षन और साबधनी की जानकारी लोगों को दे रहे हैं जा रही है ताकि करोना महामारी से बचाब किया जा सके स्वास्ते भीवा की फार्मसिट सपना कुमारी ने बताया कि करोना भीमारी के बचाब के लिए क्या करें इसके बारे में लोगों को बताया जा रहा है उन्होंने बताए कि जो लोग बाहर से आई हुए हैं उनकी जानकारी जुटाई जा रही है ताकि करोना बिमारी को फैलने से रोका जा सके उनको पकड़ने के लिए उनको देखने के लिए कहीं सिंटम तो नहीं है बाहर से आई हो लोगों की तो उसकर के ज्यादा करने के लिए भी कि हंजी अगर बाहर से कोई आया है तो उसको ऐसा डरे नहीं मतलब इसमें कोई डर नहीं है जो भी है वह आप खुल के सामने आई इस चीटा खालाइब आपके आपके उससेसे आपके आपके समाज के लिए फाहिदा है तो इसकर के भी ज्यादाँ तर लोगों को इसलोरा करने ढूए है और बाग कीतो लोगों को सारा परताय और बताय भी जा एक forme पुखकर गरी फींति कंष लें पर नू यह तो एकूर पर में आशा वर्कर अर्चनसोनी ने बताया कि सभी लोगों के फॉरम भर कर पूरी जानकारी जुटाई जा रही है और इस जानकारी को आंलाइन भी किया जा रहा है उन्होंने बताये कि कुरोना बिमारी से कैसे बचना है इसके बारे में पूरी जानकारी लोगों को दी जा रही है बहीं हमिरपूर के बार नंबर चार में आशा वरकर ने बताये कि करोना बिमारी से बचाव के लिए लोगों की पूरी जानच परताल की जा रही है उन्होंने बताये कि लोगों को खांसी जुखाम की हलत में किस तरह की दवाईले ये भी पूरी तरह से जानकारी दी जा रही है पहले हम गर जाकर देख रहे हैं कोई बार से तो नहीं है कोई बीमार तो नहीं है अवार्ड से आया हुआ है कि इंडिया के कोई बार से आया हुआ है ये देख रहे हैं अगर कोई अवार्ड से आया है तो उसको देख रहे हैं कि कहीं खांसी तो नहीं बुखार तो नहीं जु नगरपशित की अधिक्षता सलोचना देवी ने बताया कि स्वास्ति भाग के द्वारा बहुती बढ़िया काम किया जा रहा है और इससे लोगों को करोना बिमारी के प्रती जाउरता भी फैल रही है उन्होंने बताये कि इस तरह घर में टीम के दोरा घूमने से करोना बिमारी से बचने के लिए लोगों को महत्पुन जानकारी मिल रही है और सब कर रहे हैं तो लोगों से यह है कि अपने माग से बगारा पैनके रखें बाहर निकलना थोड़ा तो माग से बगारा दूरी बनाएंगे उसरे से एक दूसरे से दूरी बना के रखें थोड़े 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 ताइम बाद से अच्छा हाइंड बास कर लें बास यह बोड़ें कि सब एक दूसरे से बूर रहें और अपनी बिमारी के ज़गर हो यह करें बहीं सीमो हमीरपूर डॉक्टर अर्चन सोनी ने बताया कि एक्टिव केस फाइंडिंग टीम का मुख्योदे से करोना बिमारी के लक्षनों की स्कीनिंग करना है उन्होंने बताया कि कई जगों पर अवी भी कुछ लोग घरों में चिपे हुए हैं और ट्रेवल हिस्ट्री को छुपाई रखे हैं इसलिए ये टीम घर घर जाकर पूरी परताल कर रही है कि कौन कहां से आया है उन्होंने बताया कि टीम में घरों में जाकर करोना बिमारी से बचने के लिए पूरी तरह से जानकारी भी मुहिया लोगों को करवा रही है हमारी टीम्स हैं जिसके बारे में हम एक तो वो सोशल डिस्टेंसिंग मिंटेन करेंगी और वर्बल स्क्रीनिंग करेंगी सबसे बड़ा जरूरी है कि हमारी टीम की हिफाज़त भी जरूरी है तो वो वर्बल स्क्रीनिंग करेंगी और टीम का मुख्यक ये रहेगा एक अव स्क्रीन करेंगी और तीसरा सबसे इंपोर्टेंट यह है कि केई जगा अभी भी हमें ऐसा एसा प्रशाशन भी सोच रहा है हम भी सोच रहे हैं कि अभी भी कुछ लोगों ने डिकलेर नहीं किया है चाहे वो इंटरनेशनल ट्लैवर हैं ट्रैवलर्स हैं चाहे वो बिश्ते आया है या फिर इंटर स्टेट ट्रेवलिंग की हुई है तो इन चीजों पर हमारी टीम ध्यान करेगी और इन ही चीजों पर फोकस करेंगे हम और खांसी जो काम की छोटी मुटी दवाई या कोई किसी चीज की घर घर हम जो ट्रीटमेंट जो हमारा इस फील्ड अगों को घरद्वार मिल जाएं